Welcome back to सिविलGyan. आप सभी का सिविलGyan में स्वागत करते हैं। आज आपकी क्लास है स्टैटिक्स जीके जीएस में, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे टॉपिक हमारा जो रहेगा इन्वेंशन और उसके कुछ प्रमुख वैज्ञानिक जो कि उनके आविष्कारक के नाम के ऊपर ऊपर होंगे। तो आज आपकी ये पहली क्लास है। रोजाना हमारी क्लास शाम को सात बजे इसी यूट्यूब इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से होगी। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है अगर आप चैनल पर नए हैं तो। बाकी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना तो भूलना ही नहीं है भाई साहब। इससे पहले हमारी जो छः बजे क्लास हुई है जिसमें हमने करंट अफेयर के टॉपिक को कवर किया। आगे अगर आपने उस क्लास को नहीं देखा है तो उस क्लास को देख सकते हैं, हमारे इसी इसी यूट्यूब चैनल पे आपको क्लास मिल जाएगी, जो कि शाम को छः बजे हमारी चैनल हमारी क्लास हुई थी। अब सात बज चुके हैं तो सात बजे आपको ये क्लास जो कि स्टडीज जी के जी एस की होगी, रोजाना आपको शाम को सात बजे देखने को मिलेगी। तो इस क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे इन्वेंशन और साइंटिस्ट का रहेगा। क्लास पूरी देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा, और दो तीन दिन तक देखिएगा लगातार। ऐसा नहीं है कोई चीज़ एक दिन में समझ में नहीं आती, आप लगातार तीन दिन तक यूज करिए, मतलब मतलब तीन दिन तक हमारी क्लास को प्रयोग करिए और पढ़िए देखिए तो आपको थोड़ा मालूम पड़ेगा। कोई चीज़ अचानक से नहीं समझ में आ जाती है कि आप उठ के आए देखें नहीं समझ भैया चलो हटो, ऐसा नहीं है। आप रोज़ाना कम से कम तीन दिन तो इस क्लास को दीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस क्लास का मोटिव क्या रहेगा और किस तरीके से हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो चलो क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन है आपका जो कि रेडियो एक्टिविटी का क्वेश्चन है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी। ऑप्शन एक है जोसेफ प्रिस्टले, ऑप्शन दो है आर्यभट्ट, ऑप्शन तीन है मैडम क्यूरी, ऑप्शन चार है हेनरी बेकरेल। तो रेडियो एक्टिविटी की जो खोज की थी भैया वो उन्होंने की थी, हेनरी बेकरेल ने की थी। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। बाकी बचे हुए तीन हैं, अभी आपको आगे देखने को मिल जाएगा कि इन्होंने किसकी खोज की थी। तो यहाँ पे हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन है जिसमें आप इन सभी का नाम वहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन तक बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किसने किया था। ऑप्शन आपके पास है Roentgen, option B Robert Hooke, option C Joseph Lister, option D Joseph Priestley. तो इसका जो करेक्ट आंसर आपको बताना है कि एंटीसेप्टिक जो सर्जरी है उसका सूत्रपात या उसका पुनरुद्भवन किसने किया था। तो इसने तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपको होगा Joseph Joseph Lister, option number C यहाँ पे जो हो जाएगा आपका राइट आंसर होगा। तो इसकी पीडीएफ भी, हाँ भैया पीडीएफ मिलेगी, पीडीएफ आपको इसकी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा टेलीग्राम, वहाँ पे आपको मिल जाएगी। बाकी <clears throat> ऑफलाइन आप लोग कमेंट करेंगे तो आपको वहाँ भी मिलने जाएगी। तो सबसे पहले टेलीग्राम चैनल को आप जब हमारे क्या कहते हैं कि आप वहाँ पे आप जुड़ जाओगे तो वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हो जाएगा राइट आंसर। जोसेफ लिस्टर ने एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किया था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है उन्नीस सौ अड़तालीस में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग उन्नीस सौ अड़तालीस में आज़ादी के बाद जो हमारे परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष जो बने थे वो कौन बने थे। ऑप्शन नंबर एक है Chandrasekhar, option number B C V Raman, option number C Homi Jehangir Bhabha, option number D Hargobind Khorana. तो ये जो उन्नीस सौ अड़तालीस में गठित हुई थी परमाणु ऊर्जा आयोग, उसके जो अध्यक्ष बने थे वो थे आपके Homi Jehangir Bhabha. Option number C यहाँ पे हो जाएगा आपका राइट आंसर, होमी जहांगीर भाभा इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका है यहाँ पे ई बराबर हाँ, यहाँ पे थोड़ा देख लीजिएगा, ई बराबर ये एम सी स्क्वायर है। ई बराबर क्या होता है, आपने इस, इस क्वेश्चन को पढ़ रखा होगा, ई बराबर एम सी स्क्वायर का प्रतिपादन किसने किया था? इसका प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन नंबर आपके पास है Albert Einstein, option number B Alexander Fleming, option number C Galileo, option number D Charles Darwin. तो ई बराबर एम सी स्क्वायर का जो प्रतिपादन किया था वो अल्बर्ट आइंस्टीन ने किया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हो जाएगा इसका राइट आंसर। बाकी अभी तीनों के नाम आगे आपको देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, सापेक्षिकता का सिद्धांत किसने दिया था? आपको बताना है कि सापेक्षिकता का सिद्धांत किसने दिया था। ऑप्शन नंबर एक आइंस्टीन, ऑप्शन नंबर बी आपका डार्विन, ऑप्शन नंबर सी आपका डाल्टन, ऑप्शन नंबर डी आपका कैवेंडिश। तो सापेक्षिकता का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये सिद्धांत दिया था भैया किसने? आइंस्टीन ने दिया था। किसने दिया था? आइंस्टीन ने दिया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका राइट आंसर। सापेक्षता का सिद्धांत आइंस्टीन ने दिया था। अगला क्वेश्चन है, इसरो का भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है? तो इसरो का हेडक्वार्टर आपका कहाँ पे स्थित है आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए भैया बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, आप लोग इसको बता लोगे। बेंगलुरु में, अहमदाबाद, त्रिवेंद्रम, दिल्ली। तो आप सभी को पता है कि बेंगलुरु में इसका <clears throat> जो है इसरो का हेडक्वार्टर आपका स्थित है। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में आपकी इसकी स्थापना हुई थी। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु के अंदर स्थित है। दिल्ली में किसका है? तो डीआरडीओ का, जो डीआरडीओ का है हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दिल्ली में स्थित है। ठीक है, <clears throat> ऑप्शन नंबर ए इसका जो हो जाएगा वो आपका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, चंद्रशेखर वेंकट वेंकट रमन को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? चंद्रशेखर वेंकट रमन को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? आपको बताना है कि ऑप्शन नंबर आपके पास है उन्नीस सौ तैंतीस, उन्नीस सौ तीस और उन्नीस सौ अठारह सौ तीस, उन्नीस सौ अट्ठानवे। तो चंद्रशेखर वेंकट रमन जी को जो नोबेल पुरस्कार मिला था वो मिला था कब? उन्नीस सौ तीस में। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका है, परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? परमाणु के जो नाभिक होते हैं, परमाणु के अंदर नाभिक की जो खोज होती है उसने किसने की थी? ऑप्शन नंबर एक Rutherford, B Einstein, C Dalton, D Chadwick. तो बताना है कि नाभिक की खोज किसने की थी? तो रदरफोर्ड ने नाभिक की खोज की थी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूर्य के द्रव्यमान के एक दशमलव चार गुने द्रव्यमान को कहा जाता है। रमन सीमा, चंद्रशेखर सीमा, मेघनाथ साहा सीमा, रदरफोर्ड सीमा। आपके लिए कुछ क्वेश्चन इसमें नए लग रहे होंगे, तो इन क्वेश्चनों की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। तो इन क्वेश्चनों को एक से दोबारा अगर पढ़ लोगे तो आप जो है अगर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आप कर पाओगे। क्योंकि आपके जो प्रमुख वैज्ञानिक अनुसंधान स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है, रोजाना हम लोग स्टैटिक जीके के क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम लोग पूरे के पूरे क्वेश्चन जो है इन्हीं के इन्हीं के थ्रू डिस्कस करेंगे कि जो भी आपकी खोज हुई है उनकी खोज के पीछे कौन से वैज्ञानिक का नाम था, उस क्वेश्चन से रिलेटेड सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। ठीक है, तो सूर्य के द्रव्यमान के सूर्य के द्रव्यमान के एक दशमलव चार गुना द्रव्यमान को कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है चंद्रशेखर सीमा। क्या कहा जाता है भैया? चंद्रशेखर सीमा। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका चंद्रशेखर सीमा इधर राइट आंसर रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपका है क्रेस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज किसने की थी? तो भैया जो क्रेस्कोग्राफ नामक जो यंत्र होता है आपने पढ़ा होगा, ये भैया हमारे हाई स्कूल के टॉपिक में था कि जो पेड़ पौधे भी होते हैं वो क्या करते हैं, श्वसन करते हैं ना, तो उसके लिए जो होता है क्रेस्कोग्राफ का यूज़ किया जाता है। और इसकी खोज किसने की थी? जगदीश चंद्र बसु के नाम से इनका नाम जाना जाता है, जेसी बोस इन्हें कहा जाता है। तो जगदीश चंद्र बसु जो थे उन्होंने इस यंत्र की खोज की थी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यहाँ का राइट आंसर रहने वाला है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है question number eleven, the history of Hindu science किसकी अनुपम रचना है? आपको बताना है बीरबल साहनी, सलीम अली, सतीश धवन की आपके Meghnad Saha. The history of Hindu science की जो अनुपम कृति है वो आपके है मेघनाथ साहा की, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका राइट आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका है चेचक के टीके की खोज किसने की थी? ये तो बच्चे बच्चों को पता होगा कि चेचक के टीके की खोज किसने की थी। ऑप्शन नंबर एक जोसेफ लिस्टर, ऑप्शन नंबर दो आपका William Harvey, option number C आपका Edward Jenner, option number D आपका जोसेफ प्रिस्टले। तो आप सभी को नाम से पता है कि यहाँ पे तो विलियम हार्वे आपको ध्यान आ रहा होगा, विलियम हार्वे तो रक्त परिसंचरण तंत्र से संबंधित हैं। ठीक है, प्रिस्टिल एडवर्ड जेनर, यहाँ पे जो एडवर्ड जेनर आपका नंबर सी जो हो जाएगा ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अभी आपने जोसेफ लिस्टर ने पीछे सुना था, जोसेफ लिस्टर ने किसकी खोज की थी जल्दी से बताइए। एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किसने किया था? तो जोसेफ लिस्टर ने किया था। तो ये नाम तो आपका पहले आपने सुन रखा है। इसी में क्वेश्चन नंबर दो हमने जो किया था उसमें एंटीसेप्टिक जो सर्जरी का सूत्रपात किया था वो जोसेफ लिस्टर ने किया था। विलियम हार्वे रक्त परिसंचरण तंत्र से संबंधित हैं। एडवर्ड जेनर कौन है? तो एडवर्ड जेनर आपके चेचक के टीके से संबंधित है। आगे अभी जोसेफ प्रिस्टले का नाम आ जाएगा तो आप लोग देख लीजिएगा इन्होंने किसकी खोज की थी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किसने बताया कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है? ऑप्शन नंबर है आपके पास Aryabhata, Robert Hooke, Charles Darwin, Galileo. तो बताना है आपको कि किसने बताया था कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है। तो भैया जो जो ये बताया था उन्होंने बताया था किसने? आर्यभट्ट ने बताया था। आर्यभट्ट ने ये बताया था जो पृथ्वी है अपने अक्ष पर घूमती हुई है, मतलब जो आपकी पृथ्वी होती है अपने अक्ष पर घूमती हुई किसकी परिक्रमा करती है? सन की परिक्रमा करती है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना, किसने बताया था? आर्यभट्ट ने बताया था। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? न्यूट्रॉन की न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी बताना है आपको। Option number James Chadwick, Newton, Rutherford, Einstein. किसने की थी भैया? तो चैडविक ने की थी। आपको एक ट्रिक तो याद होगा, सबको याद होगा, बहुत पहले से आप सुनते आते हो, कौन सा? ईंट पर नाचे। इलेक्ट्रॉन कौन सा है? इस इलेक्ट्रॉन, तो इसके किसने की थी? जे जे थॉम्सन करके थी। पास से क्या होता है? प्रोटॉन होता है, इसकी किसने की? रदरफोर्ड ने की थी। ना से क्या होता है? न्यूट्रॉन होता है। चार से क्या होता है? चैडविक होता है। तो ये ट्रिक आपको सभी को पता होगा, तो हम लोग इसी ट्रिक से याद रखते हैं हमेशा। तो न्यूट्रॉन की खोज किसने की? नाचे, ना से चैडविक। तो ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर रहने वाला है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका जो है क्वेश्चन नंबर ये तो सेम रिपीट है फिफ्टीन, परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? Option number Mendel, Dalton, Copernicus, Rutherford. देखो कुछ ऐसे, देखो अगर मान लो आप पढ़े रहोगे ना, कुछ ऐसे चीज़ें आपको सुनने में आएंगी कि आप उनको ऐसे एलिमिनेट कर दोगे कुछ ऑप्शन। जैसे वो लोग कहते हैं हमने तुक्का मार किया, तुक्का कैसे मारते हैं? जब कुछ पढ़े होते तभी तुक्का मारा जाता है। यहाँ देखो जॉन मेंडल, मेंडल आप कहाँ सुनते हो? जो आपका इसे परमाणु से संबंधित नहीं सुनते हो। कॉपरनिकस यहाँ भी नहीं सुनते हो। ऑप्शन किसमें है? जॉन डाल्टन और रदरफोर्ड में। यहाँ पे दो में कन्फ्यूजन होगा आपको, अगर आपने पढ़ रखा होगा आपको पता होगा डाल्टन का नाम आता है और रदरफोर्ड का नाम आता है। लेकिन जब कहता है परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था, तो उसने किसने किया? जॉन डाल्टन ने किया था। मतलब कि बी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, मेंडल का नाम आप सुनते हो, मटर के पौधे पर उन्होंने प्रयोग किया था, अनुवांशिकता के सिद्धांत का प्रयोग उन्होंने किया था। ठीक है, कॉपरनिकस भाई यहाँ का संबंधित नहीं है, रदरफोर्ड आगे आपने जो प्रोटॉन पढ़ा था उसकी खोज रदरफोर्ड ने की थी। बाकी क्वेश्चन क्या है, परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन के बारे में, तो किसने की थी? जॉन डाल्टन ने की थी। बी आपका हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। ठीक है भैया, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, तो द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसकी रचना है? ऑप्शन नंबर आपके पास Charles Darwin, Rutherford, Madame Curie, James Chadwick. तो भैया देखो <clears throat> यहाँ पे जो आपका ओरिजिन ऑफ स्पीसीज के बारे में है, क्वेश्चन नंबर सोलह आपका कह रहा है कि एक रचना है, एक मतलब ये आपकी पुस्तक है, तो किसने की थी इसकी पुस्तक की रचना? तो चार्ल्स डार्विन ने की थी। ऑप्शन नंबर ए इसका हो जाएगा राइट, आपका राइट आंसर रहने वाला है। ठीक है, जेम्स चैडविक आपने सुना भी, इन्होंने न्यूट्रॉन की खोज की थी। रदरफोर्ड आपने सुना, इन्होंने प्रोटॉन की खोज की थी। ठीक है, ये बात को ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपका है सत्रह, जिसमें पूछा गया राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? आपको बताना है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है। बीस फरवरी, अट्ठाईस जनवरी, इकतीस मार्च, अट्ठाईस फरवरी। तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, नेशनल साइंस डे आपका भैया अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा आपका राइट आंसर रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, <clears throat> अगला क्वेश्चन है हाइड्रोजन को तत्व के रूप में किसने खोज की थी? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, हाइड्रोजन को तत्व के रूप में किसने खोज की थी? Niels Bohr, Gregor Mendel, Henry Cavendish, Henri Becquerel. तो भैया हाइड्रोजन को तत्व के रूप में जिसने खोज की थी उनका नाम था हेनरी कैवेंडिश। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हो जाएगा आपका राइट आंसर रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, रक्त परिवहन तंत्र, रक्त परिवहन आ गया ना, अभी मैंने कहा था रक्त परिवहन की खोज किसने की थी, तो आपका जो है आगे बढ़ते हैं, रक्त परिवहन या रक्त परिसंचरण तंत्र की जो खोज की थी किसने की? विलियम हार्वे ने की थी। ठीक है, अच्छा एक रक्त परिवहन है, एक होता है रक्त परिसंचरण, रक्त परिसंचरण तंत्र की जो खोज की थी वो शायद आप लोग बताइएगा करेक्ट करके कि जो कार्ल लैंडस्टीनर करके थे, कार्ल लैंडस्टीनर करके इन्होंने खोज की थी या नहीं की थी, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बाकी रक्त परिवहन की खोज किसने की थी यहाँ पे, तो आपका विलियम हार्वे के साथ यहाँ पे जाएंगे, किसके साथ? विलियम हार्वे के साथ जाएंगे, ये यहाँ पे हो जाएगा आपका राइट आंसर रहने वाला है। ठीक है भैया, आगे बढ़ते हैं।
एक्सरे, ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में कई बार आ चुका है, कई एग्जाम में देखने को मिला है। एक्सरे की खोज पूछता भी है, एक्सरे, एक्सरे ऐसे लिखा रहता है, एक्स रे की खोज किसने की, ठीक है। तो किसने की भैया एक्सरे की खोज, तो इसको की खोज की थी डब्ल्यू सी रोंटजन ने की थी। बी यहाँ पे हो जाएगा आपका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। आगे क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं। गति के जड़त्व नियम को किसने प्रतिपादन किया था? तो गति के जड़त्व का जो नियम था गैलीलियो ने दिया था, आप सभी को पता है, ठीक है। न्यूटन का नियम आप सभी को पता ही है। कॉपरनिकस ने जो नियम दिया था ग्रहों के गति के नियम संबंधित था, ग्रहों के गति के नियम से संबंधित जो था कॉपरनिकस ने दिया था, ठीक। तो इस 21 नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका कौन सा होगा, 21 नंबर का जो आंसर होगा वो आपका होगा गैलीलियो, मतलब कि बी ऑप्शन हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक। आगे बढ़ते हैं, गति का नियम किसने दिया था, फिर क्वेश्चन आ गया है गति का नियम। तो गति का जड़त्व का नियम था, अच्छा हाँ ये क्वेश्चन था गति के जड़त्व का नियम, तो गति के जड़त्व का जो नियम था गैलीलियो ने दिया था, लेकिन गति का नियम किसने दिया था, तो उसको दिया था न्यूटन बाबा ने। किसने दिया था, न्यूटन बाबा ने दिया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका राइट आंसर। जड़त्व का नियम गैलीलियो ने दिया था। रदरफोर्ड प्रोटॉन की खोज, चार्ल्स डार्विन आप अनुवांशिकता संबंधित चैप्टर है। बाकी गति का नियम किसने दिया, न्यूटन ने दिया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन कौन सा भैया, बस बाईस क्वेश्चन आपके थे। तो ये आपके स्टैटिक जीके की क्लास आपको रोजाना मिलने वाली है शाम को सात बजे, शाम को सात बजे आपको इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से रोजाना आपको मिलेगी। तो भैया DDA JE, अगर आपका भी सपना है DDA JE में एक नौकरी पाना, तो रोजाना इस क्लास को देखिए शाम को सात बजे हमारे साथ, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज की क्लास बताना आप सभी को कैसी लगी, और इसमें रोज़ाना आप जब देखोगे, जब साथ में हमारे पढ़ोगे, तो इसमें रोज़ाना आपको कुछ ना कुछ मॉडिफिकेशन ज़रूर देखने को मिलेगा। तो अगर आप चैनल पे हमारे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. किसी नेक्स्ट वीडियो में नहीं, अभी आठ बजे मिलते हैं। आठ बजे अभी हम लोग करने वाले हैं रीजनिंग और मैथमेटिक्स और आपको बचे हुए टेक्निकल सब्जेक्ट, तो आप लोग भी उस क्लास को जरूर देखिएगा। बाकी अगर आपने पाँच बजे क्लास, छः बजे क्लास नहीं देखी है तो उस क्लास को भी देखिए, जिसमें हमने करंट अफेयर को डिस्कस किया है। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।